एके सेवन एप्सिक्स वन टू वन डबल जिरो ओके हैंडल बार लेफ देख सकते हैं यह खाकी लूज है जो कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में इसकी अन्बॉक्सिंग और इसकी साइज का मैंने आपको वीडियो दिखाया तो चलिए आज की वीडियो में शुरू करते हैं अपने बाई पल्सर वन 50 मैं जो कि मैंने पल्सर वन इती में मोडिफाई किई है आज मुसमें यह आरों 5 वर्जन 3 का क्लिप ऑन हैंडल बार आपनी पल्सर वन 50 में इंस्टॉल करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले एक शीज़ों दोस्तों इसी तरह की वीडियो में आपने इस चैनल पर लिका आता रहता हूं वीडियो आज वर्जन 3 के इस क्लिप ऑन हैंडल बार को इंस्टॉल करने का प्रोसेस शुरू करते हैं तो निताल लिकां बार और इसको चेक करते हैं कोई साधी एक लेलेंगे दोस्तों पर इसको चेक करेंगे यह हो गया मैंने इसमें एक बोल्ट अपनी तरफ से लगा रखा है यह काम आएगा टी प्लेट के उपर ओके यह रहा मेरा पॉल्सर वनिटी का एक शॉक अप देख सकते हैं यह खाफी लूज है तो अब हमें इसको टाइट कैसे करना है मतलब इसको फेट कैसे करना है और दूफरा प्रोसेस इसका एंड बार यहां पे जो एंड बार लगता है उ मुझे इसकी ज़रत पर है दोस्तों एंड बार के लिए मैंने मैं इसका यूज करने वाला हूं यह एलमूनियम के हैं और यह फोड़ से साइज में मोटे हैं तो इसकी घिसाई करूंगा यह तो मैं इसान लगाता हूं आप देख सकते हो इतना और यहां से इतना इसको भी ल है जब देख सकते हो यह पने कट खके लिए कि अब जिए इसको हम इसी हिसाप से इसमें तरह कर के देख लेते हैं यह कुछ स्थे इस तरह से टाइट करेंगी और इसको परफेक्ट टाइड करके देखेंगे कि यह सट आता है या नहीं आता है दोस्तों देख सकते हैं मैंने इसको फुल टाइट कर दिया है लेकर उसके बावजुद भी धीला देखते हैं और कोई जुगारबाजी करके तो यह जो रिंग मैंने बनाई यह फेल हो गई और यह मैंने एक और रिंग बनाई थी दोस्तों इस लोहे की पप्पे से तो इसकी मैं इसको ज्यादा मोटी हो गई अलाकि बन तो लगबग यह भी गया था लेकिन थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी फिर मुझे इसको घिसना पड़ता बहुत सारे काम करने पड़ते तो वीडियो लंबी हो जाती तो मुझे मिल गई मेरे पास रखी हुई कुछ रिंगे यह देख सकते हो यह अपने होस पाइप वगेरा में यह रिंगे लगे होती है जो बड़ी गाड़ियों की होस पाइप होती है तो इनको जो मैंने देखा कि मैं अगर इनको दो-दो करके सेट कर देता हूं तो इसकी चोड़ाई भी बिल्कुल सही आ जाती है और वहीं इसमे अड़ेस्टेबल रिंग भी है तो बस अपने कोई यह कट करना है इसका जो उठावा पॉइंट है इसको कट करना और इधर से इसको कट करना है तो चलिए फटाफट से देखें दोस्तों एक दो रिंग तपने त्यार होगी दोस्तों दो और कर लेते हैं एक तो ज़िए एक्सी मैं एकटना व्यातीश भी तेक ये है आको फुल्फिल नहीं कर पा रही थी जो मैंने बनाया था इन दोनों से ही जाएदा मोटी इसकते आप लोग इसे थिकने दिख़ी होगी आपको तो यह देखी है नहीं देख सकते हो, इसमें यह बिठाना परड़ेगा अपने को दोस्तों, तो थोड़ा सा इडिएस्ट करना पड़ेगा इसको, और १के, परफेक्ट, दूसरी रिंग से इसमें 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 गैप है, उसमें इसमें बिठा लिए है। परफेक्ट होगे दोस्तों देख सकते हो जितने हमें चाहिए थी जितने के हमें जरुरत थी उतने ही इसमें गैप है इस तरीके से अपना दूसरे में भी बिठा लेते है इस तरफ से अगर दिक्कत होगी तो थोड़ी हम इसकी हल्प से इसकी घिसाई कर देंगे अंदर की इस तरीके से रस्क को रिमींग कर लेंगे अच्छे से इसकी बनाना है इसका यह वाला पॉर्ट्सन यह देख है न यह थोड़ा से ज्यादा मोटा है तो इसको मैं ड्रिल मसिन में इसको में कट कर लिया है अब हम इसकी करेंगे घिसाई की देखिया है यह इसमें मैंने अपना वह एलन की लगा लिया है वह एंड बार वाला ओके और इसकी लगबाग थोड़ी घिसाई में कर चुका हूँ फाइनल दोस्तों देख सकते हो इसकी घिसाई हमने कर लिया है ओके अब यह बहुत ज्यादा बड़ा है तो मैं सोच रहा हूँ कि इसी में सही मैं अपने दो बोल्ट बना लूँ अब इसको बीच में से लगा दिया और इसको मैं कट करोंगा तो फिलाल में चेक करा देताँ आप लोगों को यह देख सकते हैं अब यह थोड़ा गरम है थोड़ा नि बहुत जादा अब देख सकते हैं इसको इसको बाद में हम पुश भी करेंगे तो अंदर चलाएगा अब इसको पुश कर देंगे थोड़ा सा हाँ थोड़ी की चोट से मारेंगे तो यह अंदर हो जाएगा इस तरी है एक चीज तो काम याप हुई अपनी महनक करते करते और इसके अंदर अपनी पैकिंग तो लगी चुकी है दोस्तो देख सकते हैं बिल्कुल सेट है दोस्तों और यह मेरी पलसर 150 का एंड़ इस तरीके से इसको टैट कर लेते हैं अ कि अपना टाइट हो गया दोस्ते तो कुछ इस तरह का सा लूप आएगा टाइट होने के बाद में यह एकसलेशन पॉंट अपना होगे दोस्तों ऑके इंस्टॉल होने पर यह कुछ इस तरी सेंपल में आपको दिखाया है कि इस तरह का लुक आएगा दोस्तों वीडियो बहुत ज्यादा लंबी होती जा रहे थी इसलिए आज की वीडियो में सिर्फ यहीं तक इसके आगे का प्रोसेस में आपको अपनी नेक्स वीडियो में दिखाऊंगा मिलते हैं मेरी नेक्स वीड सब तक के लिए गुडबाय टेक कर सलाम